ओम शान्ती आज 26 मैं 2022 दिन गुरुवार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीठे बाप दादा के मधूर महावाक्यों को मीठे बच्चे विजय माला में आना है तो निश्चे बुध्धी बनो निराकार बाप हमें पढ़ाती हैं वह साथ ले जाएंगे इस निश्चे में कभी संशे न आए प्रश्ण विजयी रत्न बनने वालों की मुख्य निशानी क्या होगी तर उन्हें कभी किसी बात में संशे नहीं आएगा वह निश्चे बुध्धी होंगे उन्हें निश्चे होगा कि यह संगम का समय है अब दुखधाम पूरा हो सुखधाम आना है बाप ही राजयोग सिखला रहे हैं वह देही अभिमानी बना कर साथ ले जाएंगे वह अभी हम आतमाओं से बात करते हैं हम उनके समुख बैठे हैं पर मातमा हमारा बाप भी है, राजयोग की शिक्षा देते हैं, इसलिए शिक्षक भी है, और शान्ति धाम में ले जाएंगे, इसलिए सत्गुरु भी है, ऐसे निश्चे बुध्धी हर बात में विजई होंगे गीत, तुम्हें पाके हमने जहां पा लिया है, जमी तो जमी आसमा पा लिया है, ओम शान्ति बाप ने बच्चों को ओम शान्ति का अर्थ तो समझाया है, हर एक बात सेकंड में समझने की है, जैसे बच्चे भी कहते हैं, ओम अर्थत, अहम आत्मा ममशरीर वैसे बाप भी कहते हैं, आम आत्मा परमधाम में रहने वाली, वै हो जाता है परमात्मा, ओम यह बाप भी कह सकते हैं तो बच्चे भी कह सकते हैं आम आत्मा वा परमात्मा दोनों का स्वधर्म है शांत तुम जानते हो आत्मा शांतिधा में निवास करने वाली है वहां से इस कर्म क्षेत्र पर पाट बजाने आई है यह भी जानते हो हम आत्मा का रूप क्या है और बाप का रूप क्या है जो कोई भी मनुश्य स्रिष्टी में नहीं जानते हैं बाप भी आकर समझाते हैं बच्चे भी समझाते हैं हमारा बाप परमपिता परमात्मा है वह शिक्षक भी है तो हमारा सत सुप्रीम गुरू भी है जो हमको साथ ले जाएंगे गुरू तो बहुत करते हैं अभी बच्चे निश्चे करते हैं कि परम, पिता, परमात्मा, बाप भी है सहज, राजयोग और ज्यान की शिक्षा भी दे रहे हैं और फिर साथ भी ले जाएंगे इस निश्चे में ही तुम बच्चों की विजय है विजय माला में पिरोय जाएंगे रुद्र माला वा विष्नु की माला भगवानू वाच मैं तुम बच्चों को राजयोग सिखलाता है तो टीचर भी हो गया मत तो मिलने चाहिए न बाप की अलग मत टीचर की अलग गुरू की अलग होती है भिन भिन मत मिलती है यह फिर सभी का एक ही है इसमें संश्यादी की कोई बात नहीं जानते हो हम इश्वर की फैमिली अथवा वन्शावली है गोड़ फादर इस क्रियेटर गाते भी हैं तुम मात पिता हम बालक तेर तो जरूर फैमिली हो गई भारत में ही गाते हैं वह है पास्ट की बात अभी प्रेजन्ट में तुम उनके बच्चे बने हो उसके लिए ही शिक्षा लेते हैं बाबा आपकी श्रीमत पर हम चलते हैं तो जो पाप हैं वह योग बल से कट जाएंगे बाप को ही पतित पावन सर्वशक्ती मान कहते हैं बाप तो एक ही है बरोबर मम्मा बाबा भी कहते हैं उनसे राज योग सीख रहे हो आदा कल्प तुम ऐसा वर्सा पाते हो जो वहाँ दुख का नाम नहीं रहता वह है ही सुखधाम जब दुखधाम का अंत होगा तब तो बाप आएंगे न वह भी संगम का समय हो गया तुम जानते हो बाबा हमको राज योग भी सिखलाते हैं देही अभिमानी बनाकर साथ भी ले जाते हैं तुमको कोई मनुष्य नहीं पढ़ाते हैं यह तो निराकार बाप पढ़ाते हैं तुम आत्माओं से बात हो रही है इसमें संशे कीवा मूझने की कोई बात नहीं सामने बैठे हैं यह भी जानते हो हम ही देवता थे तो पवित्र प्रवरती मार्ग के थे चुरासी जन्मों का पाट पूरा किया है तुमने चुरासी जन्म लिये हैं गाते भी हैं आत्माओं और परमात्मा अलग रहे बहुकाल सत्यूग आदी में पहले पहले देवी देवताएं ही होते हैं जो फिर कल्यूग अंत में पतित बनते हैं पूरे चुरासी जन्म लेते हैं बाप हिसाब भी बतलाते हैं सन्यासियों का धर्म ही अलग है जाड में अनेक प्रकार के धर्म है पहले-पहले फाउंडेशन है देवी देवता धर्म का कोई मनुश्य वैदेवी देवता धर्म स्थापन नहीं कर सकते देवी देवता धर्म प्राय लोप है फिर से अभी स्तापना हो रही है फिर सत्यूग में तुम अपनी प्रालब्द भोगेंगे बड़ी जबर्दस्त कमाई है तुम बच्चे अभी बाप से सच्ची कमाई करते हो जिससे तुम सच्चखंड में सदा सुखी बनते हो तो अटेंशन देना पड़े बाप ऐसे नहीं कहते घर बार छुलो वे तो सन्यासियों को वेरा ग्याता है बाप कहते हैं वे रौंग है इससे कोई स्रिष्टी का कल्यान नहीं होगा फिर भी भारत में इन सन्यासियों का धर्म अच्छा है भारत को थमाने के लिए सन्यास धर्म स्थापन होता है क्योंकि देवताएं वाम मार्ग में चले जाते हैं मकान आधा समय पूरा होता है तो थोड़ी मरम्मत कराई जाती है एक दो वर्ष में पोतायादी होती है कोई तो समझते हैं लक्षमी का आवाहन करेंगे परंतु वह तो तबाएगी जब शुद्ध होंगे भक्ती मार्ग में मालक्षमी की पूजा करते हैं उनसे पैसा लेने के लिए जगत अंबा के पास कभी पैसा नहीं मांगेगे पैसे के लिए लक्षमी के पास जाते हैं दीप माला पर व्यापारी लोग भी रुपे पूजा में रखते हैं समझते हैं व्रद्धी होगी मनो कामना पूरी होती है जगत अंबा का सिर्फ मेला लगता है मेला तो है ही यह जगत पिता जगत अंबा से मिलने का मेला यह है सच्चा मेला जिससे फाइदा होता है उन मेलों पर भी बहुत भटकते हैं कहा नाव डूब पड़ती है कहा बस एक्सिडेंट हो पड़ती है बहुत धक्के खाने पड़ते हैं भगती के मेले का बहुत शोक रहता है क्योंकि सुना है ना आत्माओं और परमात्मा का मिला लगता है यह मिला मशुहूर है जो फिर भगती मार्ग में मनाते हैं कॉम्पिटीशन है राम और रावन की तो बाप अच्छी रीती समझाते हैं मुर्चित नहीं होना है राम और रावन दोनों सर्वशक्तिवान है तुम हो युद्ध के मैदान में कई तो घड़ी-घड़ी माया से हारते हैं बाप कहते हैं तुम मुझ उस्ताद को याद करते रहेंगे तो कभी हारेंगे नहीं बाप की याद से ही विजय पाते जाएंगे ज्यान तो सेकिंड का है बाप विस्तार से समझाते हैं यह स्रश्टी चक्र कैसे फिरता है नट शल में तुम बच्चे बीज और जाड को जानते है इनका नाम भी है कल्प व्रिक्ष इनकी आयू लाखों वर्ष तो हो नहीं सकती यह है वेराइटी धर्मों का जार एक धर्म की शकल न मिले दूसरे से बिल्कुल ही भिन है इसलामियादी कितने काले है वाँ भी धन बहुत है धन के पिछाड़ी तो सब है भारतवासियों के फीचर्स बिल्कुल अलग-अलग है भिन वेराइटी धर्मों का जार है तुम समझ गए हो कैसे व्रद्धी होती है इनकी भेंट बनें ट्री से की जाती है अभी प्रैक्टिकल में तुम देखते हो इनका फाउंडेशन खत्म हो गया है बाकी धर्म कायम है देवी देवता धर्म कोई नहीं है कलकते में तुम देखेंगे सारा जाड हरा भरा खड़ा है फाउंडेशन है नहीं इनका भी फाउंडेशन है नहीं जो स्थापन हो रहा है बच्चे समझते हैं अब नाटक पूरा होता है अब वापिस चलना है बाबा के पास तुम मेरे पास आ जाएंगे ये भी जानते हैं सिवाए भारत के और कोई खंड स्वर्ग बन नहीं सकता गाते भी हैं प्राचीन भारत परंतु गीता में कृष्ण का नाम डाल दिया है बाब कहते हैं श्री कृष्ण को तो पतित पावन कोई कहेंगे नहीं निराकार को मानेंगे कृष्ण तो सत्यूग का प्रंस है उस नाम रूप देश में फिर कृष्ण स्वर्ग में ही आएगा वही फीचर्स फिर थोड़े ही हो सकते हैं एक-एक के फीचर्स अलग-अलग हैं कर्म भी सबके अलग-अलग हैं यह अनादी ड्रामा बना हुआ है हर एक आत्मा को पार्ट मिला हुआ है आत्मा अविनाशी है बाकि यह शरीर विनाशी है मैं आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेता हूँ परन्तु यह आत्मा का ज्यान भी कोई को नहीं है बाप आकर नहीं बाते सुनाते हैं मेरे सिकीलदे बच्चे बच्चे भी कहते हैं बाबा पांच हजार वर्ष हुए हैं आप से मिले योगबल से तुम सारे विश्व के मालिक बनते हो पहली हिंसा है एक दो पर काम कटारी चलाना यह भी समझाया गया है बाबल की लड़ाई से कभी भी कोई विश्व के मालिक बन नहीं सकते जबकि योगबल से बनने वाले हैं परन्तु शास्त्रों में फिर देवताओं और देखत्यों की युद्ध दिखाई है वह बात ही नहीं यह तुम योगबल से जीत पाते हो बाप द्वारा बाप है विश्व का रचियता सो ज़रूर नई विश्व ही रचते हैं लक्षमी नारायन नई दुनिया स्वर्ग के मालिक थे हम ही स्वर्ग के मालिक थे फिर 84 जन्मले पतित वर्थ नौटा पैनी बन पड़े हैं अब तुमको ही पावन बनना है भगत तो बहुत है परन्तु जास्ती भगती किसने की है जो आकर ब्राह्मन बनते हैं उन्होंने ही शुरू से लेकर भगती की है वही आकर ब्राह्मन बनेंगे प्रजा पिता सोक्षुवतन में तो नहीं है ब्राह्मा तो यहाँ चाहिए न जिसमें परवेश करते है तुम जानते हो जो बाबा मम्मा यहां है वह वहाँ है यह बातें बड़ी अच्छी समझने की है डारेक्शन बाबा देते रहते हैं ऐसे ऐसे तुम सर्विस करो बच्चे नई-नई इन्वेंशन निकालते हैं कोई चीज की कोई इन्वेंशन करते तो कहेंगे कि कल्प पहले भी यह इन्वेंशन निकाली थी फिर उनको इंप्रूव्मेंट किया जाता है स्वर्ग और नर्क का गूला जो बनाया है यह बहुत अच्छा है क्रिशन सभी को बहुत प्यारा लगता है परन्त उन्हों को यह पता नहीं कि यही नारायन बनता है अब यह युक्ती से समझाना है तुमारा यह गूला तो बहुत बड़ा होना चाहिए एकदम छत जितना बड़ा हो जिसमें नारायन का चित्र हो क्रिशन का भी हो बड़ी चीज मनुष्य अच्छी रीती देख सकते हैं जैसे पांडवों के कितने बड़े बड़े चित्र बनाए है पांडव तो तुम हो ना यहां बड़े तो कोई है नहीं जैसे मनुष्य होते हैं छे फुट वाले ऐसे ही हैं ऐसे मत समझो सत्यूग में बड़ी आयू होती है इसलिए लंबे शरीर वाले होंगे जास्ती लंबा मनुष्य तो शोबता नहीं तो समझाने के लिए बड़े बड़े चित्र चाहिए सत्यूग का चित्र भी फस्ट क्लास बनाना है इसमें लक्ष्मी नारायन का नीचे राधे क्रिश्न का भी देना है यह है प्रिंस प्रिंसिज यह चक्र फिरता रहता है ब्रह्मा सर्जवती फिर लक्ष्मी नारायन बनते हैं हम ब्राहमन सो फिर देवता बनते हैं यह अभी जानते हैं हम सो लक्षमी नारायन बनते हैं फिर हम सो रामसीता बनेंगे ऐसी राजाई करेंगे बच्चे ऐसे चित्रों पर बैठ किसी को समझाएंगे तो बड़ा मजा आएगा कहेंगे यह तो बड़ा फस्क्लास ग्यान है बरोबर हठ योगी तो यह ग्यान देना सके सत्यूग में पवित्र प्रवरती मार्ग था अभी है अपवित्र बाप बिगर बेहद का वर्षा कोई देना सके जानते हो बाबा हमको विश्व का मालिक बनाने की शिक्षा दे रहे है वैची रिती धारन करना चाहिए पढ़ाई से मनुष्य बहुत उच बन जाते है तुम भी अभी अहिल्या कुपजा आदी हो बाप बैट पढ़ाते हैं जिस पढ़ाई से फिर तुम विश्व के मालिक बनते हो ज्यान का सागर भी वह है अब बाप कहते हैं अपने को अशरीरी समझो नंगे आये थे फिर नंगे जाना है तुम जानते हो यह हमारा चुरासी का चक्र अब पूरा होना है यह तो बड़ा वंडर्फुल है इतनी चोटी आत्मा में कितना बड़ा भारी पाट भरा हुआ है जो कभी मिटने का नहीं है इनकी ना आदी है ना अंत है कितनी वंडर्फुल बाते हैं हम आत्मा चुरासी का चक्र लगाते हैं इनका कभी अंत नहीं होता अब हम पुर्शार्थ कर रहे हैं उसमें सारी नौलेज है स्टार की ही वैल्यू होती है स्टार जितना तीका उतना दाम जासती है अब इस एक स्टार में कितना सारा ज्यान है गाते भी है ब्रकुटी के बीच में चमकता है अजब सितारा इस वंडर को तुम जानते हो बाप कहते हैं मैं भी स्टार हूँ जिसका साक्षातकार भी हो सकता है पर अंतु सुना है ना कि वे हैं बहुत तेजोमय अखंड जोती है सूरे मिसल है तो बाबा अगर स्टार रूप दिखाए तो माने नहीं ऐसे बहुत ध्यान में जाते थे तो तेजोमय जो कहते वे साक्षातकार हो जाता था अभी तुम समझते हो कि परमातमा स्टार मिसल है अच्छा मीठे मीठे सिकीलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग दार्ना के लिए मुक्षे सार सच खंड का मालिक बनने के लिए बाप से सच्ची कमाई करनी है बाप जो उस्ताद है उसकी याद में रहमाया जीत बनना है बाप से बेहद का वर्सा लेने के लिए बाप की जो भी शिक्षाई मिलती हैं उन पर पूरा ध्याम देना है उन शिक्षाओं को अच्छी रीती धारण करना है वर्दान सदा उंची स्थिती के श्रेष्ट आसन पर स्थित रहने वाली माया जीत महान आत्माभव जो महान आत्माएं हैं वे सदेव उची स्थिती में रहती हैं उची स्थिती ही उचा आसन है जब उची स्थिती के आसन पर रहते हो तो माया आ नहीं सकती वो आपको महान समझ कर आपके आगे जुकेगी वार नहीं करेगी हार मानेगी जब उचे आसन से नीचे आते हो तब माया वार करती है आप सदा उचे आसन पर रहो तो माया के आने की ताकत नहीं मै उचे चढ़ नहीं सकती स्लोगन शांती का दूद बन सब को शांती का दान दो यही आपका उक्यूपीशन है ओम शांती झाल झाल